त्रिप्ति वर्मा जी स्वागत है आपका हालो हान जी मैम कहां से बात कर रही है हम दो से बात कर रहे है जी मैम सवाल सवाल ये है कि मेरा आप्रेशन हुआ है और मेरा पेक मतलब लटक चुका है कितनी उमर है आपकी और कब आप्रेशन हुआ था तीन मेले पहले हुआ है एज बता दीजिए एज किस बहुत कम उमर है और अभी करें गरम पानी पिया करें तीन में पांच बार और एक घंटा पैदल चला करें और किसी का वेट जादा हो या पेट जादा हो या चर्बी जादा हो खून में चर्बी कॉलिस्टॉल ये सब बाते जिसको भी हो एक चुटकी सोड़ा जो आपे किचन में पाया जाता है खाने का सोड़ा एक चुटकी दो गिलास पानी में डालें और एक चुटकी नमक जैतू इस दुनिया का एक विशेश नमक है, जिसे असली लेना जरूरी है, कुछ लोग नकली भी बेचते हैं, एक चुटकी नमक जैतुन, एक चुटकी खाने का सोड़ा, पानी में मिलाकर, रोजाना एक बार या दो बार पी लिया करें, जितना वेट या जितना पेट, जितना कॉल वेट कम करते हैं, एक महिने हम कहीं, आप ऐसी गुजाय ना खाएं कि 6-7 किलो वजन बढ़ने लगए, और हम 3-4 किलो वजन कम कर पा रहे हैं, तो डाइट कंटॉल भी जरूरी है, इन दौर से करनल वर्मा जी, स्वागत है आपका, नमस्कार सर, कैसे हैं आप, हम ठीक हैं, आप कैसे हैं, आप रहे हैं, आदा वाकिन साफ, जैहिन स्वागत करनल साफ का, कैसे हैं आप, नहीं आपकी, साफ बहुत अच्छे, बहुत मज़ा आ रहा है, जी, एक चीज पूछना दी, कि जो ठंडे मिज़ाज के जो लोग होते हैं, तो वो गौन मौरिंगा किस तरह इस्तिमाल करें, और एक और बात कहना दी कि आप आप वारे लिए दूआ करें, बत और खात रोजी के दिए, बत जरूर, जी, और ठंडे मिज़ाज के लोग, एक चुटकी या दो चुटकी अद्रक के पाउडर के साथ, या एक चुटकी पीपले उसके साथ इस्तिमाल कर सकते हैं, तो उन लोगों को ठंडा नहीं पढ़ना चाहिए.